मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक गुरुवार को हुई। मुख्यमंत्री निवास में हुई बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसलों पर मुहर लगी है। बाहरी लोग प्रदेश के मूल निवासी का लाभ न ले सकें, इसलिए निवास प्रमाण पत्र के नियमों में संशोधन किया गया है। इस साल से दालों को समर्थन मूल्य पर खरीदने की शुरुआत भी की जाएगी। हेलीकॉप्टर दुर्घटना में दिवंगत पायलट गोपाल कृष्ण पांडा की पत्नी को व्याख्याता के रूप में अनुकंपा नियुक्ति देने का भी फैसला लिया गया। कैबिनेट की इस बैठक में राज्य में इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ राज्य इलेक्ट्रिक वाहन नीति का अनुमोदन किया गया। बिजली बिल हाफ योजना का भी सरकार ने विस्तार करने का फैसला लिया है। इसका लाभ गोठानों को भी मिलेगा। इसके अलावा सरकार ने उद्योग, स्टाम्प, आवास, कृषि और प्राइवेट यूनिवर्सिटी के नियमों में संशोधन सहित कई महत्वपूर्ण फैसले किए हैं। वहीं संविदा नियम दो हज़ार बारह में शिथिलता करते हुए कर्नल रजनीश शर्मा तत्कालीन पुलिस उप महानिरीक्षक एस टी एफ बघेरा जिला दुर्ग की संविदा अवधि एक वर्ष बढ़ाई गई है।
छत्तीसगढ़ सरकार की मंत्रिपरिषद की आज की पैंतालीसवीं बैठक में लगभग चौबीस एजेंडा पे चर्चा हुई है और जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं वो विभिन्न जो निर्णय हैं वो मैं आपके सामने पढ़ के सुनाता हूँ। सबसे पहले राज्य सरकार के द्वारा राज्य में दलहन फसलों के पैदावार बढ़ाने के तहत इसी वर्ष खरीफ से समर्थन मूल्य पर हम अरहर की खरीदी करेंगे, उड़द की खरीदी करेंगे और मूंग का मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर खरीदी करने का आज निर्णय लिया गया। दूसरा सर्वाधिक महत्वपूर्ण विषय ये है कि जिस तरीके से बिजली बिल हाफ योजना और चार सौ यूनिट तक खपत में आधा बिजली बिल का जो हमारी सरकार की योजना है, उसी प्रकार हमारे गौठानों में जो बिजली का बिल है उसको इस योजना के अंतर्गत शामिल किया जाता है, नंबर एक। और गौठानों में स्थापित होने वाले रूरल इंडस्ट्रियल पार्क जो हम अन्य गतिविधि संचालित करने के लिए ग्रामीण औद्योगिक पार्क बनाने जा रहे हैं, उसके बिजली के बिल को भी जिस तरीके से चार सौ यूनिट तक आधा करने का निर्णय लिया गया उसमें शामिल किया गया है। तीसरा महत्वपूर्ण निर्णय ये है कि निवास प्रमाण पत्र की प्रक्रिया को तर्कसंगत बनाने के लिए इसका निर्णय ये लिया गया कि शिकायतें आती हैं कि राज्य के बाहर के लोग भी आकर के निवास प्रमाण पत्र बना करके यहाँ के स्थानीय लोगों को जो लाभ दिया जाता है उसका लाभ उठा लेते हैं। तो प्रावधानों में संशोधन किया गया और प्रमुख रूप से इसमें ये जोड़ा गया, जिनकी पात्रता छत्तीसगढ़ राज्य के निवास प्रमाण पत्र की है वो सारी पात्रता तो रहेगी ही, लेकिन आउटसाइडर के लिए पहली, चौथी और पांचवी कक्षा के परीक्षा उत्तीर्ण योग्यता को स्थानीय निवास प्रमाण पत्र में शामिल करने का निर्णय लिया गया। महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया, छत्तीसगढ़ राज्य में इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए एक नई पॉलिसी का अनुमोदन किया गया, जिसमें इलेक्ट्रिक वाहनों को आसान चार्जिंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए चार्जिंग स्टेशनों का नेटवर्क स्थापित किया जाएगा और नेशनल स्टेट हाईवे पे चार्जिंग पॉइंट उपलब्ध होंगे। इसके लिए जो आवश्यक संसाधन है ये उपलब्ध कराए जाएंगे। एक निर्णय और लिया गया कि छत्तीसगढ़ में राज्य में जो मेगा और अल्ट्रा जो project sponge and steel iron के आ रहे हैं, तो जो हमारी औद्योगिक नीति में हमने जो उन लोगों को विशेष प्रोत्साहन पैकेज दिया हुआ है, प्रोत्साहन पैकेज लगभग ये है कि जो ए क्लास के जो उद्योग आएंगे उसमें साठ प्रतिशत तक, बी वाले ज़िलों में अस्सी, सी कैटेगरी के ज़िलों में हंड्रेड और डी कैटेगरी के ज़िलों में जो एक सौ एक सौ पचास परसेंट की उनको लाभ देने का जो निर्णय है, और इन जो नई उद्योग नीति अभी जो इस प्रकार से लागू किया गया है कि जो बड़े मेगा और अल्ट्रा मेगा प्रोजेक्ट जो स्थापित हो रहे हैं या जिसमें अतिरिक्त विषय में आवास एवं पर्यावरण विभाग के द्वारा भू संपदा विनियामक प्राधिकरण के अनुमोदित कॉलोनियों के प्रमोटर द्वारा आवंटियों के जो सोसाइटी जो जो काम करते हैं वहाँ के विकास का, उन लोगों को एक बार सारी छूट देते हुए स्टाम्प ड्यूटी एवं पंजीयन शुल्क में दस हज़ार और पंजीयन शुल्क में पाँच हज़ार कर अधिरूपित करके छूट देने का निर्णय लिया गया। एक अन्य प्रस्ताव में नगरीय क्षेत्रों में रहने वाले शासकीय भूमि का आवंटन ये अभी इकतीस मार्च को बाईस को समाप्त हो रहा है। उनमें जो हम लोगों ने स्टाम्प शुल्क की छूट और पंजीयन शुल्क की छूट और नगरीय निकाय शुल्क की छूट में जो पिछले वर्ष कैबिनेट ने दिया था वो अभी इकतीस मार्च बाईस को समाप्त हो रहा है। उसको विस्तारित करके इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक करने का निर्णय लिया गया।
गौठानों में जो सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाएं काम करती हैं उनको राशि जो फिक्स राशि तीन परसेंट हम लोग देते हैं, उसके अतिरिक्त भी राशि देने का निर्णय लिया गया, जो प्रोत्साहन राशि और वार्षिक कंपोस्ट विक्रय पे बोनस की राशि होगी। ये अतिरिक्त राशि टोटल जो विक्रय पे एक एक रुपया फिर से एस एच जी को अतिरिक्त देने का निर्णय आज हम लोगों ने लिया है। गोठान गोधन न्याय योजना के अंतर्गत ही वर्मी कंपोस्ट बनाने का काम हमारा चल रहा है, मार्केटिंग का भी काम चल रहा है, सुपर कंपोस्ट बनाने का भी काम चल रहा है। अब हम लोगों ने उसको कहीं कहीं शिकायतें भी आ जाती हैं वर्मी कंपोस्ट के स्टैंडर्ड के बारे में, तो उनको विधिवत प्रशिक्षण देने, प्रोत्साहन देने और पुरस्कार और रख रखाव के लिए हम लोगों ने अतिरिक्त राशि की व्यवस्था करने का निर्णय आज लिया है। एक अन्य निर्णय में अभी पिछले बार जो हम लोगों ने जो कस्टम मिलिंग राइस मिलर्स की राशि बढ़ाई है, चालीस रुपया से जो एक सौ बीस रुपया किया गया था, अब निर्णय लिया गया कि प्रोत्साहन की राशि पचास प्रतिशत कस्टम मिलिंग शुल्क के साथ ही प्रदाय किया जाएगा। शेष पचास प्रतिशत सेंट्रल पूल में निर्धारित लक्ष्य का पूर्ण चावल जमा होने के बाद उन राइस मिलर्स को राशि शेष पचास प्रतिशत का प्रदाय किया जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण चर्चा जो पेसा कानून के बारे में, जो शेड्यूल फिफ्थ सिक्स एरिया में बस्तर और सरगुजा जैसे एरिया में नियम कानून तो लागू, एक्ट तो लागू है, उसके नियम बनाने का जो काफ़ी लंबे अरसे से लंबित था, आज पेसा के कानून के प्रारूप को अनुमोदित किया गया। एक बहुत मानवीय पहलू का निर्णय हुआ है। हमारे जो हेलीकॉप्टर के पायलट थे कैप्टन गोपाल कृष्ण पंडा, जिसको एक्सीडेंट में जिसकी मौत हुई है, उसकी धर्मपत्नी डॉक्टर श्रीमती अलका पंडा को स्कूल शिक्षा विभाग में व्याख्याता के पद पर अनुकंपा विशेष नियुक्ति देने का आज निर्णय लिया गया। इसी तरीके से संविदा नियम में थोड़ा शिथिलता बरतते हुए कर्नल रजनी रजनीश शर्मा जो एस टी एफ की यहाँ सूत्रधार रहे हैं, उसकी संविदा अवधि एक वर्ष बढ़ाने का निर्णय लिया गया। राज्य प्रशासनिक सेवा के दो हज़ार बैच के अधिकारियों को वरिष्ठ श्रेणी वेतनमान प्रवर श्रेणी में क्रमोन्नति देने का निर्णय भी लिया गया। छत्तीसगढ़ में शुगर केन गन्ने का उत्पादन बढ़ा हुआ है। कई जिलों में अब शक्कर बनाने के अलावा मोलासिस बना करके उसको बाहर राज्यों में भेजा जाता है, एक्सपोर्ट किया जाता है। उसको विनियमित करने का, रेगुलराइज करने का छत्तीसगढ़ में कोई कानून नहीं था। तो हमने आज छत्तीसगढ़ मोलासिस नियंत्रण एवं विनियमन नियम दो हज़ार बाईस का प्रारूप को आज अनुमोदन किया है। इसके तहत जो मोलासिस का एक्सपोर्ट वगैरह करेंगे उसको उसको अब परमिशन वगैरह की जो बातें आएंगी वो करना पड़ेगा। ये एक प्रस्ताव पिछले कैबिनेट में, दो कैबिनेट के पहले संभवतः हुआ था। रोजगार मिशन और राजीव युवा मितान क्लब के लिए हम लोगों ने उपकर लगाने का निर्णय लिया था। अब इसको चूंकि विधानसभा सामने है तो विधेयक के रूप में लाएंगे, तो इसके विधेयक को प्रारूप के प्रारूप को आज कैबिनेट से अनुमोदित किया गया। एक अन्य निर्णय में छत्तीसगढ़ निजी विश्वविद्यालय विधेयक दो हज़ार बाईस का प्रारूप का अनुमोदन किया गया। एक निजी विश्वविद्यालय छत्तीसगढ़ में आंजनेय विश्वविद्यालय, ये नरदहा में उनका एप्लीकेशन है, सारी फॉर्मेलिटीज उन्होंने पूरा किया हुआ है। उस विश्वविद्यालय को के विधेयक को अनुमोदित किया गया, उसको कुल मिला के अनुमति दिया जाएगा।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper twenty-eight.